हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे B honours Sanskrit <clears throat> core paper के बारे में, ठीक है। Classical Sanskrit Literature जो है संस्कृत ऑनर्स का पेपर है, फर्स्ट ईयर में दो सेमेस्टर होते हैं, तो ये सेकंड सेमेस्टर का पेपर है, ठीक है। तो देखो इसमें दो साल के पेपर हैं, इसमें दो साल के पेपर में आज बताने वाला हूँ। अगर इसमें भाई ओबीई होता है या फिजिकल मोड आता है, इसी तरह के क्वेश्चन बनेंगे। परंतु एक बात ध्यान रखना, ओबीई अगर होता है तो लॉन्ग आंसर क्वेश्चन आने के चांस ज़्यादा हैं, ठीक है। देखो जो पहला क्वेश्चन आता है वो तो हमेशा भाई अनुवाद लिखने के लिए आता है, दूसरा क्या आता है व्याख्या लिखने के लिए। तो आपके पास कुछ ऐसे दिए होंगे, ये तो गद्य वाला पेपर है, तो आपको जैसे कुछ गद्य दिए होंगे, इसको पढ़ के आपको इसके अर्थ लिखने हैं, ठीक है। सिर्फ दो के, हाँ देख लो पहले क्वेश्चन में सिर्फ दो दिया है तो तीन चार दिए होंगे, उसमें से सिर्फ दो क्वेश्चन करने हैं आपको, मतलब दो के अर्थ लिखने हैं, ठीक है। अब दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। दूसरे क्वेश्चन में दिया रहता है आपको व्याख्या करने के लिए, दो तरीके का होता है, कभी-कभी सब प्रसंग दे देता है, ठीक है। आगे वो बता देता हूँ सब प्रसंग में क्या। इसमें देखो आपको व्याख्या लिखनी है अच्छे से। पहले आप देखो लिखना कैसे होता है, जैसे आप पहला क कर रहे हो तो इसमें यौवनारंभे और लास्ट वाला दृष्टि, ठीक है, यौवनारंभे लिख के डॉट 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 करके लास्ट में दृष्टि लिख के उसके बाद आप व्याख्या करना चालू कर दिया करो, ठीक है। व्याख्या लिख के उसमें जितने भी चीज़ें हैं आप लिख दिया करो। तीसरा जो क्वेश्चन है, सुखनासोपदेश के आधार पर लक्ष्मी का वर्णन कीजिए, ठीक है। और वाणो वाणी वाणो व भूव इस उक्त पर निबंध लिखे। भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये वाला सुखनासोपदेश के आधार पर लक्ष्मी का वर्णन कीजिए, हमेशा क्वेश्चन लक्ष्मी पे आ जाता है, ठीक है। तो जो तीसरा क्वेश्चन आता है वो आपको गद्य लिखने के लिए लॉन्ग आंसर क्वेश्चन, हाँ यही बोल रहा था कि देखो अगर ओबी होता है तो इस तरह के क्वेश्चन आने के चांस ज़्यादा है लॉन्ग आंसर में, ठीक है, उस समय, क्योंकि संदर्भ प्रसंग व्याख्या लिखने में आपको बहुत टाइम लग जाता है, इसलिए। देखो चौथा जो क्वेश्चन है इसमें भी दो का अनुवाद करने के लिए दे दिया है, आपके अंदर क ख दो तीन चार पार्ट में दिए होंगे, आप गद्य दिए होंगे, उसको आपको पढ़ के आराम से उसकी व्याख्या लिखनी है। व्याख्या में क्या होता है पता है, पहले अर्थ लिखना पड़ता है उसके बाद व्याख्या, ठीक है। तो ध्यान रखना, व्याख्या में पहले आपको अर्थ लिखना पड़ेगा फिर व्याख्या। पांचवा क्वेश्चन जो है दंडिना पदलालित्यम पर टिप्पणी लिखिए, ठीक है। और, और में क्वेश्चन है विष्णुचरितम के आधार पर विहार भक्त का कथन का विवेचन किया, तो जाहिर सी बात है आपको मुझे पता है दूसरा वाला करेंगे विष्णुचरितम वाला, क्योंकि इसकी कहानी आपको ज़्यादा पता रहती है। और दंडिना पदलालित्यम के बारे में पता है तो आप बाकायदा आराम से लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस बात का आप ध्यान रखना। छठा क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत लोगों को समझ में नहीं आता। इसमें दिया है कि प्रश्न संख्या फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ में रेखांकित पदों के पांच पर व्याकरणात्मक टिप्पणी लिखिए। तो आपको पहले क्वेश्चन में जाना पड़ेगा, वहाँ देखोगे किस वर्ड के नीचे आपके अंडरलाइन है, तो यहाँ आप देखोगे कि वर्ड दिखाई देगा। देखो यहाँ देखे, देखो वर्ड के नीचे है ना ये, ये तो हाँ इनके क्या लिखने हैं आपको व्याकरणात्मक, व्याकरणात्मक टिप्पणी में क्या लिखते हैं पता है, शब्द, वो शब्द लिख के उसके आगे इक्वल का साइन लगा के उसके बाद आपको प्रत्यय उपसर्ग जो भी उसके अंदर है वो लिख सकते हो, ठीक है। तो हर इसी तरह दूसरे चौथे में जितने भी कुछ और दिए रहते हैं आपको पाँच छः ही करने होते हैं, ऐसा नहीं कि पूरे लिखने हैं, उसमें से कि नहीं पाँच कह दिया, पाँच का ही करना है आपको, ठीक है। उस क्वेश्चन में जाके आपको पाँच ही के ही करने हैं। अब सातवें क्वेश्चन देखो जो है संस्कृत गद्य काव्य के उद्भव एवं विकास पर प्रकाश डाले। भाई हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन ये है, गद्य इस पर तो हमेशा आता रहता है, इस बात का ध्यान रखना कि हमेशा आता है ये, ठीक है। या फिर ये इसके अंदर आख्यायिका है, कादम्बरी, इसका जो है टिप्पणी लिखने के लिए भी दे देता है। आठवें क्वेश्चन देखो, संस्कृत साहित्य के आधार पर लोक कथा का वर्णन कीजिए, निम्नलिखित में किसी दो पर लिखिए टिप्पणी, पंचतंत्र, ये सारी चीज़ें इसमें दी हुई आप लिख सकते हैं, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन आते हैं, वही तीन घंटे का पेपर, पचहत्तर नंबर का पेपर होता है। अनुवाद, पहला क्वेश्चन अनुवाद करने के लिए आएगा, कर लीजिएगा। दूसरा क्वेश्चन आपको देखो, दूसरा क्वेश्चन जो है इसमें सब प्रसंग व्याख्या लिखा है, जिसमें संदर्भ, प्रसंग, अर्थ, व्याख्या आपको सब सारी चीज़ें लिखनी पड़ेंगी, किसने उक्ति है, कौन से बुक से लिया गया है, किसने लिखा है, ठीक है। तीसरा जो क्वेश्चन होता है सुखनासोपदेश का सार अपने शब्दों में लिखे भाई, हमेशा आता है। अभी से लिख के रख लो, वो भी होने वाला है, अभी से व्हाइट पेज पे थोड़ा सा ऊपर जगह छोड़ के नीचे से लिखना चालू कर दो, क्वेश्चन वोश्चन और रोल नंबर बाद में डाल लेना, अभी से बता दे रहा हूँ, ठीक है। कि दो का अनुवाद <clears throat> लिखिए, ये तो वही क्वेश्चन है, पैटर्न वही होता है। दंडी के गद्य शैली का विवेचन कहते हैं, गद्य शैली और में बताया था ना कि और में क्वेश्चन, देखो और में क्वेश्चन होते हैं जो आपको अच्छे ढंग से लिखना चाहते हो लिख सकते हो। विश्वचरण के अनुसार राजाओं की दिनचर्या का वर्णन हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आता रहता है भाई, छोड़ना मत। दिनचर्या का, राजाओं की दिनचर्या का वर्णन अभी से कर लो। ये छठा क्वेश्चन तो देखो, एक क्वेश्चन ऐसे आता है कि जो दे देगा कि क्वेश्चन के अंदर आप जाइए, वहाँ रेखांकित जित शब्दों के नीचे उसकी टिप्पणी कीजिए, या फिर ये लिखा रह गया व्याकरणात्मक टिप्पणी कीजिए, या उसके रेखांकित शब्दों के अंदर वो सारी चीज़ें लिखिए, प्रत्यय अनुवाद उसके लिखिए, ठीक है। सातवां क्वेश्चन किन्हीं तीन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, बाणभट्ट, दंडी, सुबंधु, आख्यायिका कथा। तो ये आप पढ़ चुके होंगे संस्कृत साहित्य के इतिहास में, या फिर कुछ चीज़ें जैसे भूमिका में दी रहती है तो वहाँ से आप ये सारी चीज़ें पढ़ के लिख सकते हैं। वो भी है तो आप बुक अपने पास रखें, ज़्यादा फायदे में रहेंगे, ठीक है। और संदर्भ प्रसंग अर्थ व्याख्या वाले में ध्यान दीजिएगा, जिसमें अर्थ लिखने के लिए दिया रहा है, अगर सब प्रसंग या अर्थ संदर्भ प्रसंग लिख सकते हैं, श्लोक लोक का है तो। बाकी आठवां अध्याय सुख सप्तपदी पंचतंत्र हितोपदेश, ये तो कॉमन क्वेश्चन है, आते हैं। तो पैटर्न एक बात का ध्यान रखना, अगर लॉन्ग आंसर क्वेश्चन आने के ज़्यादा चांस है, ठीक है। Thank you, thank you so much. Channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन दबा सकते हैं, वीडियो को लाइक जरूर कीजिए।